ओम गणपतये नमः, ओम गणेशाय नमः। दोस्तों welcome to the world of Ketu. Ketu की दुनिया में आपका स्वागत है। इस वीडियो सीरीज में हम बात करेंगे Ketu in eleventh house. Ketu जब आपके चार्ट में Eleventh house में होता है तो उसके क्या मतलब रहते हैं। दोस्तों ये जो वीडियोस हैं इनके अंदर हमारा जो मेन फोकस रहता है वो सिर्फ केतु के ऊपर है, दूसरे प्लैनेट्स को हम कवर नहीं कर रहे हैं। कौन सा लगन है, कौन से अदर इश्यूज हैं, वो हम कवर नहीं कर रहे हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसको लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने नहीं किया हुआ। मेरे पास काफी क्वेरीज आती रहती हैं। दोस्तों शाम को five to seven free consultation के लिए आप दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। You are most welcome. आपके कोई कमेंट्स हैं, क्वेरीज हैं, आप पूछ सकते हैं। दोस्तों अभी हम बात करेंगे Ketu in eleventh house of the Lagna in the birth chart. बाकी हाउसेस की प्लेसमेंट के अंदर केतु को देखने के लिए आप इसकी इसी वीडियो सीरीज के दूसरे वीडियोस देखिए। दोस्तों हम जानते हैं राहु केतु shadow planet है, वो रेट्रोग्रेड चलते हैं, इनका कोई फिजिकल मास नहीं रहता है, मगर केतु आपका पास्ट है और राहु आपका फ्यूचर है। सो हमारी चार्ट के अंदर, हमारी बर्थ के अंदर कोई जीवन में बड़ी घटना तब तक नहीं घटती जब तक उसके अंदर राहु केतु की इन्वॉल्वमेंट ना हो। हर बड़ी इंसिडेंस के अंदर राहु केतु की इन्वॉल्वमेंट होनी जरूरी है। क्यों? क्योंकि केतु हमारा कार्मिक प्लेनेट है, केतु हमारे कर्मों का रिपोजिटरी है, यानी कि बैंक का लॉकर है और उसी के बेस पे हमें रिजल्ट मिलने हैं। केतु एक हेडलेस प्लेनेट है, इसे साउथ नोड भी कहा जाता है। इसका डार्क कॉम्प्लेक्शन, स्मोकी कलर को ये कलर है इसका। ये आपके पिछले जन्मों का लेखा जोखा है। तो दोस्तों Eleventh house जो है वो क्या चीज है? Eleventh house है हाउस ऑफ गेन्स। हमें जिंदगी में जब भी गेन्स मिलते हैं उसका Eleventh house की इन्वॉल्वमेंट जरूरी है। ये आपके एल्डर सिबलिंग्स को भी डिनोट करता है, ये आपके सोशल कंसर्न, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को भी बताता है, ये आपकी जिंदगी की खुशहाली है। तो दोस्तों आप सोचें कि आपके पिछले कर्मों का जो लेखा जोखा है वो आपके हाउस ऑफ गेन्स में चला गया है। तो आपके जो गेन्स हैं वो किस चीज पे डिपेंड करते हैं कि आपके पिछले जन्म के कर्म क्या थे, उसी के बेस पे आपको रिजल्ट मिलने हैं।
Eleventh house कर्मा ट्राइन का पार्ट है। कर्मा यानी जिसके अंदर आपको कर्म करने हैं, कर्म करने पड़ते हैं और मेहनत करनी पड़ती है। इसीलिए थ्री सिक्स इलेवन इसमें जब भी कोई मैलेफिक्स की प्लेसमेंट होती है तो उसको अच्छा कंसिडर किया जाता है। केतु की प्लेसमेंट Eleventh house में ऑस्पिशियस यानी अच्छी गिनी जाती है। केतु आपको इसके अंदर रिजल्ट बहुत अच्छे भी दे सकता है और बहुत खराब भी दे सकता है। चलो देखते हैं फोकस एरियाज केतु के क्या रहते हैं। पहले हम एजुकेशन को लेते हैं। एजुकेशन, जब इंडिविजुअल के Eleventh house में केतु रहता है तो फिफ्थ हाउस में राहु रहेगा। ऐसे केस के अंदर आप देखें कि जो इंडिविजुअल है, पर्सन है, उसका एक से ज्यादा फील्ड के अंदर मास्टरी रहती है। एक, एक से ज्यादा फील्ड के अंदर मास्टरी क्यों रहेगी? बिकॉज उसका ब्रेक इन एजुकेशन होगा। वो एक बार सब्जेक्ट लाइफ में एजुकेशन के जरूर चेंज करेगा, कहीं ना कहीं उसको एजुकेशन में ब्रेक मिलेगी। कोई कभी फेल हो जाए या एग्जाम नहीं दे, फॉर्मल एजुकेशन जो है वो उसकी डिस्टर्ब रहती है। Part time correspondence course, private, ये चीजें इसकी एजुकेशन सिस्टम में इन्वॉल्व रहेंगी। मगर उसको ज्ञान की भूख रहती है, वो कोशिश करता है नई नई चीज सीखने के लिए, इसीलिए वो एजुकेशन से जुड़ा रहता है। दोस्तों, ये हाउस है प्रॉस्पेरिटी का, यानी कि आपके पास लाइफ के कंफर्ट होने का। सो उसको जिंदगी के सारे कंफर्ट मिलते हैं। गॉड उसको लाइफ के बेसिक कंफर्ट सारे देता है, मगर इंटरेस्टिंगली वो उनसे डिटैच रहता है, बहुत ज्यादा फिजिकली इन्वॉल्व नहीं होता और एक सिंपल मैन रहता है, साधारण आदमी जिसकी सोच में कंफर्ट ज्यादा उसको डिस्टर्ब नहीं करते, मगर उसके कंफर्ट सारे रहते हैं। उसके अगर ब्रदर्स, एल्डर सिबलिंग्स की बात करें तो वो लोग जनरली अच्छा करते हैं, मगर इसके उनके साथ रिलेशंस कुछ टेंस रह सकते हैं। इसकी लाइफ के जो अंदर गेन्स हैं उनके अंदर उसके बड़े ब्रदर की इन्वॉल्वमेंट जरूरी रहती है। अपने सोशल सर्कल की वजह से, अपने बड़े भाई की वजह से उसको लाइफ में गेन मिलते हैं। हो सकता है वो अपने बड़े भाई की सजेशंस को रिजेक्ट करता रहे, ना माने, मगर उनकी, उनकी इसके लाइफ की ग्रोथ के अंदर इन्वॉल्वमेंट जरूर रहती है।
दोस्तों, Eleventh हाउस शो करते हैं आपका हायर स्टेटस, आपकी पावर, आपकी गुड पोजीशन इन सोसाइटी। तो जिनके Birth Chart में Eleventh हाउस में केतु रहता है वो दुनिया में एक हायर स्टेटस को पहुंचते हैं, उनको पावर मिलती है, उनकी सोसाइटी में एक अच्छी पोजीशन रहती है। ये लोग सोशल वर्क करते हैं, सोशल वर्कर रहते हैं। सो पॉलिटी, पॉलिटिशियंस के लिए एक अच्छे कॉम्बिनेशंस हैं। ये पैसा कमाते हैं मगर दोस्तों पे खर्च करते हैं, अपने सोसाइटी के लिए खर्च करते हैं, सोशल वर्क के लिए खर्च करते हैं। दोस्तों, ये स्पिरिचुअल कॉम्बिनेशन भी देता है क्योंकि फिफ्थ हाउस में राहु इनकी क्रिएटिविटी को बूस्ट करता है और Eleventh हाउस में इनको जो गेन्स हैं स्पिरिचुअल एंड पे भी काफी मिल सकते हैं। इनको जिंदगी में कहीं ना कहीं से गुप्त खजाना जरूर मिलता है। इनकी जो वेल्थ रहती है हिडन रहती है। ये पैसा कमाते हैं, कई बार इनका जो कमाने का तरीका होता है वो भी छुपा हुआ होता है, सामने से कई बार ये पैसा इसमें नहीं कमाएंगे। हो सकता है वो यूट्यूबर हो, ब्लॉग लिखते हो, आ, कोई कंसल्टेशन करते हो या ओकल्ट साइंसेज में वो इन्वॉल्व हो, पामिस्ट्री, ऑरा रीडिंग, इन चीजों में इन्वॉल्वमेंट से कंसल्टेशन करके वो पैसा कमाते हो। दोस्तों दोस्तों केतु जो Eleventh हाउस में रहता है ये ओकल्ट स्टडीज में इन्वॉल्व रहेंगे। अगर बच्चों की बात करें तो इनके ब, जो बच्चे हैं जब होते हैं एक आधा मिसकैरेज हो सकता है। कई बार बच्चे होने में भी इनको प्रॉब्लम रहती है, मगर जो इनके बच्चे होते हैं generally they are the talented one. काफी उनके अंदर हिडन नॉलेज रहता है और वो काफी ज्ञानी रहते हैं, जिंदगी में अच्छा करते हैं। सोशल सर्कल में केतु होना मतलब इनको अपने सोशल सर्कल में मिंगल करना, बहुत ज्यादा इन्वॉल्व होना इनके लिए थोड़ा मुश्किल रहता है। ये कुछ कम दोस्तों के अंदर खुश रहते हैं। Social circle hello hi in look का काफी लोगों के साथ चलता है, मगर ये अपने दिल की बात बहुत कम लोगों से शेयर करते हैं। हिम्मती रहते हैं, जिंदगी में जो भी मुसीबत आए हौसला नहीं छोड़ते हैं। जितनी मुसीबत आती है उतना ये तगड़े होते हैं उस मुसीबत को फेस करने के लिए।
एडमिनिस्ट्रेशन इनका अच्छा रहता है, अपनी लाइफ एंजॉय करते हैं, कंफर्ट्स लग्जरीज को एंजॉय करते हैं, मगर फिर भी फिजिकली एंड मेंटली बहुत ज़्यादा उनके ऊपर इन्वॉल्व नहीं होते। दोस्तों ये तो था केतु। जब चार्ट में Eleventh house में हो तो उसके क्या अफेक्ट रहते हैं। हमसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका दिन शुभ रहे। ओम गणपति नमः।